हेलो दोस्तों, तो आपका अपने चैनल cmcq में आपका स्वागत है। तो दोस्तों एम एस ऑफिस से iti copa में आपसे एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। तो दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने एम एस वर्ड के बारे में आपको बता दिया था कि एम एस वर्ड से जो है कौन से क्वेश्चन आते हैं। इस वीडियो में दोस्तों मैं Power Point के बारे में बताता हूँ कि अगर Power Point से कुछ पूछा गया तो क्या पूछा जाता है। तो चलते हैं दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। नए व्यूवर्स जल्दी से सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरी नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों यहाँ पे मेरे पास एक Power Point बना हुआ है, इसी से हम आपको बताते हैं कि कैसा कैसा जो है प्रेजेंटेशन आपसे वो बनवाते हैं Power Point से। तो दोस्तों बेसिकली यहाँ पे जो है आपसे Power Point में जो है कोई प्रेजेंटेशन आपसे बनवाया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको याद रखने की जो ज़रूरत है वो आपको जो मेन्यूज़ दे रखे हैं, home, insert, design, transition, animation, तो इन मेन्यूज़ के अंदर क्या चीज़ है वो आपको ध्यान होना चाहिए। यानी कि आप जो भी प्रैक्टिस, जब भी प्रैक्टिस करोगे तो आपको पता होना चाहिए कि डिज़ाइन व्यूज़ के अंदर क्या है, इंसर्ट मेन्यू के अंदर क्या है, डिज़ाइन मेन्यू के अंदर क्या है, तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो दोस्तों बेसिकली जो वो बनवाते हैं आपसे क्या बनवाते हैं, जैसे कि कोई स्कूल का फंक्शन है या फिर किसी कंपनी के लिए प्रेजेंटेशन चाहिए या किसी फंक्शन के लिए प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। तो इन इन टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं वो आपसे करवा दे करवा सकते हैं। या तो वो जो है आपको क्या कहते हैं सारी की सारी डिटेल दे देते हैं कि इस टॉपिक पे और ये सारी उनकी डिटेल है, इसके ऊपर प्रेजेंटेशन बनाओ, या फिर वो सिर्फ जैसे स्कूल के फंक्शन के लिए ऐसा कुछ कह देंगे और अपने हिसाब से आपको एक अच्छा सा प्रेजेंटेशन बनाना होगा। तो दोस्तों ऐसा ही क्वेश्चन आपका अगर Power Point से आता है तो यही पूछा जाता है। सिंपली दोस्तों यहाँ पे मेरे पास एक प्रेजेंटेशन बना हुआ है, इसको मैं आपको चला के दिखाता हूँ कि इस तरह का एनिमेशन, इस तरह का ट्रांजिशन वो आपसे लगवा सकते हैं और आपसे कोई भी एक प्रेजेंटेशन बनवा सकते हैं कि इस चीज़ पे ये वाला एनिमेशन लगाओ और इस चीज़ पे ये वाला प्रेजेंटेशन लगाओ। तो इस प्रकार का जो है आपसे एनिमेशन या ट्रांजिशन वो लोग करवा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो एनिमेशन और ट्रांजिशन इस जो है प्रेजेंटेशन में लगा हुआ है। तो इसी प्रकार का वो आपसे कुछ भी प्रेजेंटेशन या एनिमेशन करवा सकते हैं Power Point में। तो दोस्तों बेसिकली जो है इस टाइप के क्वेश्चन ही आपसे पूछे जाते हैं अगर Power Point से आता है तो। दोस्तों यहाँ पे आपको एक बात और ध्यान में रखनी है कि जो आपके ये मेन्यूज़ है इसके अंदर जो है कहाँ पे कौन सी चीज़ें है ये आपको करेक्टली पता होना चाहिए, क्योंकि सारा का सारा खेल आपका जो है यहाँ पे टाइमिंग का होता है। दोस्तों अगर आपके पास सफिशिएंट टाइम है तो आप एक अच्छा सा प्रेजेंटेशन बना पाओगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे कि Power Point से किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं और आपको क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए। तो thank you दोस्तों, thank you for watching and keep subscribe ताकि मेरी नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहे।